अस्सलाम वालेकुम, welcome back to Zaika apne kitchen ka। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसी रेसिपी जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा।
तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं।
तो यहाँ पर मैंने ले लिया है गुथा हुआ आटा। ये पूरी का आटा है जो हमारा बच गया था। तो हम इस आटे की आज रेसिपी बनाने जा रहे हैं। तो चलिए इस रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने जो आटा था वो एक बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। ये मिक्सिंग बाउल में हमने ट्रांसफ़र किया है और इसको हम अच्छे से गूंद लेंगे। आप चाहें तो इसमें नमक डाल सकते हैं, लेकिन हमारे आटे में पहले से ही नमक डला हुआ है। आप इसमें नमक और अजवाइन भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो आटा है वो हमारा अच्छे से रेडी हो चुका है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ऑयल ले लिया है और इस आटे की हम छोटी सी लोई काट लेंगे। आपको इस तरीके से इस आटे की लोई काटना है और आपको इसको गोल शेप देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इसको गोल शेप दिया है। आपको इसी तरह से और जो आटा है ना उसकी लोई बनाकर तैयार कर लेनी है। तो यहाँ पर हमने आटे की जो लोइयाँ हैं वो काट ली हैं इस तरह से और इस लोइयों को काट कर हमें गोल शेप देना है। सारी लोइयों को हम गोल शेप में कर लें। यहाँ पर हम इसी तरह से सारी जो बॉल्स हैं अपने आटे की वो बनाकर तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो हाथों में हल्का सा ऑयल लगा सकते हैं और इसको दबाकर आपको छोटे छोटे शेप में बनाकर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर हमने जो सारी बॉल्स हैं वो इसी तरह से बनाकर तैयार कर ली हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी सारी बॉल्स बनकर तैयार हो गई हैं। यहाँ पर आपको इस बात का ध्यान रखना है कि हम इस बॉल्स पे डिज़ाइन बनाएंगे तो इन बॉल्स को हमें ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना है, वरना ये बहुत ही ज़्यादा बेकार लगेंगी। आपको सिर्फ मीडियम साइज़ में ही इसको बनाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी जो सारी बॉल्स हैं वो हमने मीडियम साइज़ की बनाकर तैयार की हैं। और यहाँ पर हमने एक प्याली में ले लिया है ऑयल और यहाँ पर हमें लेनी है एक बोतल। आप चाहें तो कांच की बोतल भी ले सकते हैं, हमने यहाँ पर प्लास्टिक की बोतल ली है। यहाँ पर हम बॉटल को ऑयल में डिप कर लेंगे और उससे हम डिज़ाइन बनाएंगे। आप चाहें तो ऑयल की जगह आटा भी ले सकते हैं, बगैर आटे के भी बहुत अच्छा बन जाएगा। तो यहाँ पर हमने एक बॉल ले ली है और हमने जो बोतल ली थी उससे हम यहाँ पर इसमें डिज़ाइन बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से आपकी ईजिली डिज़ाइन बन जाएगी और ये बहुत ही ज़्यादा प्यारी लग रही है। आप देख सकते हैं कोई यकीन नहीं मानेगा कि आपने इसको बोतल की मदद से बनाकर तैयार किया है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो आप हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने बोतल की मदद से इसमें बहुत ही ज़्यादा सुंदर डिज़ाइन बनाकर तैयार किया है। ये देख सकते हैं और बहुत ही ईजिली बनकर तैयार हो जाएगा। कोई यकीन नहीं मानेगा कि आपने इसको बोतल से बनाकर तैयार किया है। आपको इसको बनाने के लिए किसी मोल्ड की ज़रूरत नहीं है। आप घर में छोटी बड़ी कोई भी बोतल हो आप ले सकते हैं और उसकी हेल्प से आप इस तरह से इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर इसको बहुत ही ज़्यादा सुंदर डिज़ाइन बनकर तैयार हो रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको एक प्लेट में रखकर बनाकर दिखा रही हूँ। तो ये देखिए प्लेट में भी बहुत ही प्यारा डिज़ाइन बनकर तैयार हुआ है। इसी तरह से हम सारे बॉल्स बनाकर रेडी कर लेंगे। और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लग रही है। इससे हमें हमारा काम का पता चलता है। तो यहाँ पर हमारी सारी बॉल्स हैं वो रेडी हो चुकी है। अब हमें इसको कैसे बनाना है तो इसके लिए मैं आपको इसको आगे बताती हूँ। तो यहाँ पर हमने गैस पर कढ़ाई रख ली थी और इसमें हमने एक लीटर के करीब पानी को अच्छे से गर्म कर लिया था। पानी हमारा यहाँ पर अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच के करीब नमक।
नमक डालने के बाद हम इसको अच्छे से घुल जाने देंगे और पानी को हम अच्छे से बाउल आने देंगे। अब हमें इसमें डालना होगा एक चम्मच के करीब रिफाइंड ऑयल और रिफाइंड ऑयल को हम अच्छे से इसमें घुल जाने देंगे। तो जैसे हम मैक्रोनी और पास्ता बनाते हैं ना, उसी तरह से हमें इसको भी बनाना है और इसका टेस्ट भी सेम वैसा ही आने वाला है। और ये बहुत ही ज़्यादा यूनिक रेसिपी है, इसको आज तक किसी ने नहीं बनाया होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पानी हमारा अच्छे से बाउल हो रहा है और ये बहुत ही ज़्यादा ईजीली बनकर तैयार हो जाती है। यहाँ पर हमने जो क्यूट क्यूट से डिज़ाइन बनाकर तैयार किए थे ना, उसको हम पानी के अंदर डाल देंगे। और आपको इस बात का ध्यान रखना है कि पानी को ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए, एकदम पानी बिल्कुल गर्म होना चाहिए। और गैस की फ्लेम को आपको बिल्कुल हाई रखना है और हाई फ्लेम पर आपको इसको डालना है। तो यहाँ पर हमारे जो सारे क्यूट से हमने जो डिज़ाइन बनाकर तैयार किए थे ना, उसको हमने इसमें डाल दिया है। जो थे हमने इसमें इकट्ठा डाल दिए हैं और पानी आपको ज़्यादा रखना है और ये आपस में चिपकेंगे नहीं। लेकिन आप स्पेचुला की हेल्प से इसको हिलाकर देख सकते हैं, कहीं ये नीचे तो नहीं लग रहे हैं, लेकिन टेंशन नहीं लीजिए, ये नीचे बिल्कुल नहीं लगेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जब ये हल्के से बाउल आने लगते हैं ना दो मिनट के अंदर, तो ये ऊपर आ जाएँगे। जब ये अच्छे से पक जाते हैं तो ये तैरकर ऊपर आ जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये ऊपर तैरकर आ गए हैं, तो हमारे ये बिल्कुल पक चुके हैं। तो हमने गैस की फ्लेम को कर दिया है बिल्कुल बंद और अब हम इनको बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनका शेप भी बिल्कुल बिगड़ा नहीं है और ये आपस में चिपके भी नहीं है। तो जो सारे हमने तैयार किए थे उसको हम यहाँ पर निकाल लेंगे। इनको जब आप कढ़ाई से निकालें तो बहुत ही आराम से निकालें, लेकिन इनका शेप तो नहीं बिगड़ेगा, लेकिन इनको आपको बहुत आराम से निकालना है। तो यहाँ पर इनको हम ठंडा होने देंगे ताकि इनका जो पानी है वो भी अच्छे से निकल जाए और इनको भी आराम मिल जाए। तो चलिए अब हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। मैंने गैस पर एक पैन रख लिया था, इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच के करीब ऑयल। ऑयल को हमने अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें हम डाल देंगे हाफ टेबल स्पून के करीब लहसुन। लहसुन को हमने हल्का सा क्रश कर लिया था और इसको हल्का सा हम फ्राई कर लेंगे। और इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच के करीब अदरक। अदरक को भी हमने हल्का सा क्रश कर लिया था और इसको भी हम यहाँ पर भून लेंगे। इसमें हमें डालना है आधा चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर। इससे जो कलर है वो बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। इसको हम यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून के करीब गरम मसाला। आप गरम मसाले की जगह मैगी मसाला या पास्ता मसाला ले सकते हैं, उससे भी इसका जो टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो इसमें अब जाएगा एक चम्मच के करीब पिज़्ज़ा सॉस। आप चाहें तो पिज़्ज़ा सॉस की जगह टोमेटो केचप भी ले सकते हैं, लेकिन उसको आप दो चम्मच लीजिएगा। तो यहाँ पर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इससे इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। और इसमें अब हम डालेंगे हाफ टेबल स्पून के करीब सोया सॉस। इससे इसका जो कलर है, कंसिस्टेंसी है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी आएगी। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको इसको अच्छे से भून लेना है। यहाँ पर हमारे जो सारे मसाले हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए और इसको अच्छे से हमें भून लेना है। यहाँ पर हमारे जो सारे मसाले हैं वो अच्छे से भुन गए हैं। तो यहाँ पर हम डाल देंगे अपने snacks और गैस की फ्लेम को हमें मीडियम कर देना है और इसको अच्छे से हमें एक से दो मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर अच्छे से इसको भून लेना है। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें। बहुत से दोस्तों ने बेल आइकन को प्रेस नहीं करा है, जिससे हमारे आने वाली सब वीडियो की नोटिफिकेशन उनके पास नहीं पहुँच पाती है। तो प्लीज़ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ये देखिए तैयार है हमारे मशरूम के शेप के snacks, और वो भी बचे हुए आटे से। जो लोग मशरूम के दीवाने हैं ना, उन्हें तो ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। वैसे जो नॉर्मल मशरूम खाते हैं, आपको उसे भी खाना है, आटे के भी मशरूम खाना है। जिन लोगों को डर लगता है कि मशरूम नॉनवेज होते हैं, खाने में कैसे होंगे, तो आप उन लोगों को ये रेसिपी बनाकर ज़रूर खिलाएं।